तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को सोनी टीवी पर आने वाले सीरियल काव्या, एक जज्बा, एक जुनून की कास्ट के Per Day Salary के बारे में बताने वाली हूँ, जो कि शायद ही आप सभी जानती होंगी और जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर फर्स्ट चंद्रेश सिंह, जो कि सीरियल में राजीव का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर सेकंड रुद्राक्षी गुप्ता, जो कि सीरियल में अंजलि का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर थर्ड वरुण कस्तूरिया, जो कि सीरियल में मयंक का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पच्चीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर फोर्थ गायत्री सोहम, जो कि सीरियल में गौरी का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर फिफ्थ गोविंद पांडे, जो कि सीरियल में गिरिराज का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर सिक्स्थ विनय जैन, जो कि सीरियल में जयदीप का किरदार निभा रहे हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर सेवेंथ मिश्कत वर्मा, जो कि सीरियल में अधिराज का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पचास हजार रुपए लेती हैं। नंबर एट्थ सुम्बुल तौकीर खान, जो कि सीरियल में काव्या का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पचास हजार रुपए लेती हैं। नंबर नाइन्थ अनुज सुलेरे, जो कि सीरियल में शुभम का किरदार निभा रहे हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का चालीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर टेंथ पारख मदान, जो कि सीरियल में रेणु का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर इलेवेंथ क्षितिज किरण पुनिया, जो कि सीरियल में करण का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर ट्वेल्थ निकिता चोपड़ा, जो कि सीरियल में ईशा का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पच्चीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर थर्टीन हेमंत भारती, जो कि सीरियल में राजीव का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेते हैं। तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।